तो गाइस फिर से आज हम लोग कवर करेंगे Kuwait T twenty elite cup. इस मैच में अच्छी बात है कि आप वन साइडेड टीम सोच सकते हो। अब देखो व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर लेना, फाइनल टीम आपको मिलेगी वहीं पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो कीपिंग सेक्शन से देखा जाए तो TYR की टीम पहले देखते हैं, ठीक है। तो TYR की टीम थोड़ी सी कमज़ोर लग रही है। भवसार सबसे अच्छे कीपर ऑप्शन है इस मैच में दोनों टीम को मिलाकर। और देखो इनके बैटिंग में कुछ खास है नहीं, ठीक है। आप चाहे तो बी, बी ताहिर को रख लो और यहाँ से आ जाओ, जो इनका सबसे अच्छा प्लेयर शरीफ, ठीक है। और संगीत खेल नहीं रही है, अगर संगीत खेलेंगे तो इम्पोर्टेंट होंगे। गुलाम खान नहीं खेल पाएंगे शायद इस मैच को, अगर खेलेंगे तो भी कुछ खास नहीं है, तो टॉप एट के प्लेयर में नहीं आ रहे हैं वो। ए नबील गफूर ये अच्छा प्लेयर है, बॉलिंग कराते हैं, आपके ओपनिंग में आते हैं, मतलब पावर प्ले में, और डेथ में भी आएंगे। अगर पहले इनकी बॉलिंग रहेगी तो बिल्कुल कैप्टन वीसी के लायक भी रहेंगे। और देखो यहाँ से आई अहमद, ये भी अच्छे मतलब आपके डेथ और पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे। तो इसमें से चाहे तो एक को ड्रॉप करके अभी हम लोग दूसरी टीम का, क्योंकि दूसरी टीम मजबूत लग रही है। देखो वसंता को पिछली बार विकेट नहीं मिला, लेकिन अच्छे स्पिनर हैं, लेकिन इस पिच पे फास्टर का चल रहा है, तो कोशिश करेंगे फास्टर को ज़्यादा मौका देने का। यहाँ से ले लेंगे दिलशान को। एन कुमारा भी अच्छे ऑप्शन है, लेकिन टॉप एट में फ़िलहाल नहीं आ रहे हैं। यहाँ से आ जाओ, इनका जो है ऑलराउंडर सेक्शन बहुत ही मजबूत है, तो तीनों को उठा लो। ऑलराउंडर सेक्शन में से च-, कोई भी खेले, चारों ही इम्पोर्टेंट है। और यहाँ से आ जाओ, यहाँ रिफकाज बढ़िया बैटिंग ऑप्शन है, ठीक है। तो फिलहाल हम लोगों ने आठ प्लेयर उठा लिए हैं, तो अगर चाहो तो TYR की टीम से किसी को ड्रॉप करके इसमें डाल सकते हैं, लेकिन रिफकाज को टीम में लेकर चलूँगा मैं। तो फिलहाल आठ प्लेयर की बात करें तो आठ प्लेयर ये रहे आपके स्क्रीन पे। ये आठ प्लेयर सारे ही टीम में होने चाहिए। ग्रैंड लीग बनाओ, स्मॉल लीग बनाओ, दस टीम बीस टीम जितनी चाहे बना लो, लेकिन इन्हें छोड़ना मत। अगर ये सारे खेल रहे हैं तो टीम में होने चाहिए। अब अगर डेमो टीम की बात करें तो रिफाज को रख लेना, ठीक है, और दूसरी टीम में चले जाना। फिर यहाँ से इनका एक बॉलर आई अहमद होना चाहिए टीम में। और दोनों टीम की बात करें तो एक CECC के एक और टीम है, मतलब एक और प्लेयर है जो कि टीम में रखना है। कहाँ गए वो, बॉलिंग सेक्शन में ही तो थे।
नहीं, वो अभी नहीं खेल रहे हैं, तो मैं पी वसंता के साथ जाऊंगा। सिलेक्शन के बारे में मत सोचो, बहुत ही अच्छा बॉलर है, बस इन्हें विकेट नहीं मिला। तो यहाँ से देखो, अब कैप्टन वीसी के लिए सबसे अच्छे ऑप्शन हमेशा से चिंता का है, होने भी चाहिए, बहुत अच्छे ऑलराउंडर हैं। और के शरीफ TYR के सबसे बेस्ट प्लेयर हैं। वैसे आई अहमद भी बुरा ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो अगर आप रिस्की जाना चाहे तो आई अहमद, मंगलम, हरिचंद्रा, ठीक है, ये सारे बेस्ट ऑप्शन हैं। और यहाँ से रिफाज भी। तो इतने सारे कैप्टन वीसी के ऑप्शन अच्छे खासे हैं, तो इसमें आप थोड़ा सा रिस्की समझ सकते हो। लेकिन अगर टीम की बात करें तो फ़िलहाल के लिए ये बेस्ट टीम बन रही है इस मैच के लिए। और जो भी चेंजेज होगा वो लाइन आउट के बाद होगा, तो व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर लेना, पहले पता चले कौन बैटिंग कर रहा है, बॉलिंग कर रहा है, उस हिसाब से थोड़े बहुत चेंजेज हो गए। ज़्यादातर चांस है कैप्टन वीसी ही चेंज होगा, ठीक है। अब लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।